योग विभाग उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपका हार्दिक अभिनंदन करता है। आपके साथ मैं नीता दियोलिया व मेरी सहयोगी पूजा पलड़िया हैं। तो आइए बैठकर किए जाने वाले अभ्यासों से पूर्व आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है। योगाभ्यास करने से पूर्व आप ये जान लें कि इसके जो सामान्य नियम है उनका पालन करते हुए ही आप योगाभ्यास करेंगे। योगाभ्यास सुबह खाली पेट ही करना है या आप चाहें तो शाम का समय भी दे सकते हैं, परंतु सुबह का समय उत्तम रहता है। योगाभ्यास करते हुए आपके वस्त्र ढीले या सुविधाजनक रहे। योगाभ्यास का स्थान का चयन करते हुए आप ध्यान में रखें, वातावरण स्वच्छ हो, खुला हुआ हो। साथ ही साथ योगाभ्यास करने के बाद भी आपको ध्यान में रखना है कि तुरंत स्नान या भोजन आप ना करें, आधे या एक घंटे का आपको समय देना है, उसके बाद आप स्नान या भोजन कर सकते हैं। तो इन सामान्य नियमों का पालन करते हुए आप योगाभ्यास करें। आइए आज के योग की कक्षा में किए जाने वाले आपके आसनों का क्रम है। जो बैठकर किए जाने वाले आसन हैं, आपका सबसे पहला आसन गोमुखासन है, दूसरा आसन वक्रासन व तीसरा आपका जानुशीर्षासन का आप अभ्यास करेंगे। ध्यान रहे अभ्यास के दौरान आप एक पैर से जब अभ्यास करें जानुशीर्षासन का, गोमुखासन का या वक्रासन का, किसी भी आसन का, तो आप दूसरे पैर से भी उतनी ही देर अभ्यास करें। अभ्यास बैठकर किया जाए। इंस्ट्रक्शन के दौरान हमने कक्षा में बताया भी है, हर एक आसन के बाद आपको रिलैक्सेशन करना है, आसन का काउंटर पोज भी आपको करना है, जिसमें सबसे पहला आसन जो आप करेंगे गोमुखासन, सबसे अच्छा, उसके आपके लाभों की चर्चा व सावधानियां इसमें बताई गई हैं। दूसरा आसन आपका स्पाइनल ट्विस्टिंग मूवमेंट है, जिसमें आप वक्रासन का अभ्यास करेंगे। व तीसरा अभ्यास है आपका फॉरवर्ड बेंडिंग का, जानुशीर्षासन का अभ्यास, जिसके लाभ व सावधानियों की चर्चा हमने आगे की है। बैठकर किए जाने वाले आसनों के अभ्यास में सबसे पहला आसन गोमुखासन का अभ्यास करेंगे। दंडासन की स्थिति में ही गोमुखासन के लिए अपने दाएं हाथ से बाएं पैर के अंगूठे को पकड़कर दाईं ओर खींचकर मोड़ते हुए दाएं नितंब के पास रखेंगे। इस प्रकार से रखें कि एड़ी आपके जंघा मूल को स्पर्श करे। वहीं बाएं हाथ से दाएं पैर को पकड़ते हुए मोड़कर इसे बाईं तरफ रखेंगे। ध्यान रहे दोनों घुटने क्रॉसिंग सेंस में एक लाइन पर रहे, दोनों एड़ी आपके अगल-बगल में इस प्रकार रहे कि आप उस पर बैठे ना हो। गाय के मुख के समान आपके दोनों घुटनों की स्थिति रहती है, इसलिए इसका नाम गोमुखासन कहा जाता है। तो आइए धीरे से अगले अभ्यास की ओर बढ़ें। इसमें आपको जो आपका पैर ऊपर है वही हाथ ऊपर की ओर लेकर आना है। श्वास भरते हुए बाएं हाथ को ऊपर की ओर फैलाएं, कोहनी मोड़ते हुए पीछे की ओर मोड़ें और दाएं हाथ को पीछे से मोड़ते हुए दोनों हाथों को आपस में पकड़ने का अभ्यास, पकड़ने का प्रयास करेंगे। यथासंभव जितना आप कर सकते हैं। कमर गर्दन सीधी रखते हुए, कंधे पीछे की ओर खींचते हुए फाइनल पोजीशन में आपकी आंखें सहजतापूर्वक बंद रहेंगी। गोमुखासन का अभ्यास शारीरिक विश्राम के लिए भी किया जाता है। यदि विश्राम हेतु आप कर रहे हैं तो तीन से पाँच मिनट इसका अभ्यास किया जा सकता है। धीरे से वापस आएंगे। सबसे पहले अपनी आंखें खोलें। सहजतापूर्वक धीरे से दाएं हाथ को नीचे की ओर लेकर आएं। बाएं हाथ को सीधा करते हुए हाथों को सामान्य स्थिति में लेकर आएं। दाएं पैर को सीधा करें। दाएं पैर को सीधा करते हुए दोनों पैरों को सामने की ओर लेकर आएं। यहीं से काउंटर पोज करेंगे। जो पैर आपका नीचे था वह ऊपर की ओर आएगा। अभ्यास के संतुलन के लिए धीरे से दाएं पैर को पकड़ते हुए बाईं जंघा मूल के पास, नितंब के पास लेकर आएं। दाईं हथेली से बाएं पैर को पकड़ते हुए दाएं नितंब के पास लेकर आएं। घुटनों को एक सीध में लाने का प्रयास करें। ध्यान रहे एड़ी के ऊपर बैठना नहीं है। पुनः गाय के मुख के समान आपके घुटनों की आकृति। जो पैर आपका ऊपर है, यदि दायां पैर, इस अभ्यास में हमने दायां पैर ऊपर किया है तो धीरे से दाएं हाथ को ऊपर की ओर फैलाएं, पीछे की ओर मोड़ते हुए बाएं हाथ को पीछे की ओर लेकर जाएं और धीरे से दोनों हाथों को पकड़ते हुए सहजतापूर्वक कंधों को पीछे खींचने का प्रयास। इस स्थिति में आपकी आंखें बंद रहे। इस अभ्यास के दौरान उदर श्वसन आपको करना है। जब आप श्वास ले रहे हैं, आपका उदर बाहर की ओर, दीर्घ प्रश्वास करते हुए उदर अंदर की ओर। तीन से पाँच मिनट आप इसका अभ्यास कर सकते हैं। धीरे से वापस आने के लिए पुनः अपनी आंखें खोलेंगे। दाएं हाथ को सीधा करेंगे, बाएं हाथ को नीचे की ओर लाते हुए दोनों हाथों को सामान्य स्थिति में। यहीं से अपने बाएं पैर को सीधा करेंगे।
पुनः दाएँ पैर को सीधा करते हुए दंडासन में विश्राम की स्थिति में आए। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, पंजे बाहर की ओर, पैर ढीले, दोनों हाथ पीछे की ओर, उंगलियों की दिशा पीछे की ओर रहेगी। गर्दन दाएँ या बाएँ किसी एक तरफ झुका सकते हैं सहजतापूर्वक। विश्राम की अवस्था में आपकी आँखें बंद रहेंगी। गोमुखासन का अभ्यास करने के पश्चात आवश्यक है कि इसके लाभों को जानें। यह अभ्यास अस्थमा के रोगियों व श्वास संबंधी समस्या के लिए बहुत ही लाभकारी अभ्यास है। कंधों व गर्दन की जकड़न व कमर दर्द में लाभकारी है। हृदय रोगों में भी इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। साथ के साथ इसे किसे करना चाहिए व किन्हें नहीं करना चाहिए, इसके हेतु इसकी सावधानियों को जान लें। साइटिका की समस्या में कुशल योग प्रशिक्षक के निर्देशन में ही यह अभ्यास करना चाहिए। घुटने के दर्द में यह आसन नहीं करना चाहिए। तो आइए इसी क्रम में अगले अभ्यास वक्रासन के लिए अपने आप को तैयार करें। शारीरिक और मानसिक रूप से पूर्ण रूप से आप रिलैक्स हैं। अगले अभ्यास करने के लिए तैयार। यहीं से पोजीशन लेंगे, रिलीज रिलैक्सेशन। आँखें खोलते हुए दोनों हाथ दोनों साइड में, जंघा के बगल में दोनों पैर आपके आपस में मिले हुए। तो आइए अगला अभ्यास वक्रासन। वक्रासन के लिए दंडासन की स्थिति में ही सबसे पहले अपने बाएँ पैर को मोड़ते हुए इस प्रकार मोड़ें कि आपका घुटना ऊपर रहे और पंजे को दाएँ घुटने के पास रखना है। यदि आपने बायां पैर मोड़ा है तो दाएँ हाथ को धीरे से ऊपर उठाएँगे और बाईं ओर मुड़ना है। बाईं ओर मुड़ते हुए हाथ को धीरे से घुटने के बाहर से, बाएँ घुटने के बाहर से लेकर आएँगे। बाएँ पंजे के पास रखें। कमर को सीधा करने के लिए अपने बाएँ हाथ को पीछे की ओर, उंगलियाँ पीछे की ओर रहे, इस प्रकार से उसे रखें। अंतिम स्थिति में धीरे से बाईं ओर गर्दन घुमाते हुए कंधे के समानांतर आँखें सहजतापूर्वक बंद कर लें। यह अंतिम स्थिति वक्रासन की। वक्रासन में आप अपनी स्पाइन को कम्प्लीटली ट्विस्ट करते हैं। अंतिम स्थिति में आपकी आँखें बंद रहती हैं। धीरे से वापस आएँगे, गर्दन सामने लाते हुए, आँखें खोलते हुए।
धीरे से दाएँ हाथ को सीधा करें ऊपर की ओर उठाते हुए। सामान्य स्थिति में लेकर आएँगे। बाएँ हाथ को सामान्य स्थिति में धीरे से बाएँ पैर को सीधा करें। इसी के साथ इसका काउंटर पोज दूसरे पैर से इसका अभ्यास करेंगे। अपने दाएँ पैर को मोड़ते हुए दाएँ पंजे को बाएँ घुटने के पास इस प्रकार रखें कि घुटना आपका ऊपर की ओर रहे, कमर गर्दन सीधी रहे। यहीं अपने दाएँ पैर को दाएँ हाथ को सीधा करते हुए दाईं तरफ मुड़ेंगे। बाईं हथेली को दाएँ पंजे के पास रखें। दायां हाथ कमर के ठीक पीछे अंतिम स्थिति में पीछे की ओर मुड़ते हुए गर्दन पीछे की ओर कर लें। आंखें सहजतापूर्वक बंद। अंतिम स्थिति वक्रासन की। अंतिम स्थिति में आप प्रश्वास कर सकते हैं। कमर मोड़ते हुए लंबी गहरी श्वास लेनी है। अंतिम स्थिति में सामान्य श्वास प्रश्वास। धीरे से वापस आएंगे, आंखें खोलते हुए गर्दन सामने की ओर, बाएं हाथ को ऊपर लाते हुए दोनों हाथों को सामान्य स्थिति में लेकर आएंगे। दाहिने पैर को सीधा करते हुए पुनः दंडासन में रिलैक्सेशन करेंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, दोनों पंजे बिल्कुल ढीले बाहर की ओर, दोनों हथेलियां कमर के पीछे, कमर बिल्कुल ढीली, गर्दन ढीली और आंखें सहजता पूर्वक बंद। रिलैक्सेशन के दौरान आपकी पूरी सजगता आपकी आती व जाती श्वास पर रहे। लंबी व गहरी श्वास लें व छोड़ें। शरीर पर कोई जोर नहीं देना है, पूर्ण रूप से शिथिल रहें। वक्रासन के अभ्यास के बाद इनके लाभों की चर्चा करते हैं। मधुमेह के रोगों व श्वास संबंधी रोगों में लाभकारी अभ्यास है। यह अभ्यास पाचन संस्थान व उदरगत अंगों की मालिश करता है। इसके साथ साथ इसकी कुछ सावधानियां भी हैं। स्लिप डिस्क या जिन्हें कमर की समस्या है वे योग्य शिक्षक के निर्देशन में ही यह अभ्यास करें। सावधानियां भी आपको ध्यान में रखनी है, उसके पश्चात ही आपको यह अभ्यास करना चाहिए। धीरे से वापस आएंगे और अगले अभ्यास के लिए तैयार रहेंगे। जानुशीर्षासन, आंखें खोलते हुए, पैर मिले हुए, हाथ दोनों जंघाओं के बगल में, कमर गर्दन सीधी।
पूरे रूप से तैयार जानुशीर्षासन के लिए। जानुशीर्षासन का अभ्यास बाएं पैर को इस प्रकार से मोड़कर लेकर आना है कि आपका घुटना जमीन पर रहे। दाएं हाथ से बाएं पैर के पंजे को पकड़ते हुए उसे मोड़ें और अपने पैर के तलवे को जंघा मूल के पास, दाईं जंघा मूल के पास इस प्रकार से फिक्स करें कि आपका घुटना ज़मीन से लगा हुआ रहे। दोनों हाथों को बगल में रखना है। धीरे से श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर की ओर लेकर आएं। शरीर को अधिकतम ऊपर की ओर खींचने का प्रयास। श्वास छोड़ते हुए सामने की ओर झुकेंगे। अपने दाहिने पैर के पंजे को पकड़कर माथे को घुटने से लगाने का प्रयास। जानु शीर्षासन, जानु आपका घुटना, शीर्ष आपका सिर, सिर को घुटने से लगाकर अंतिम स्थिति में दोनों कोहनियाँ आपकी ज़मीन से मिली हुई, माथा घुटने से लगा हुआ। अंतिम स्थिति में इस पोजीशन में आने के बाद सामान्य प्रश्वास, सामान्य श्वास प्रश्वास। धीरे से वापस आएंगे। हाथों को सामने की ओर रखते हुए धीरे से श्वास लेते हुए ऊपर की ओर उठें। श्वास छोड़ते हुए हाथों को नीचे लेकर आएं सामान्य स्थिति में। बाएं पैर को सीधा करते हुए पुनः दंडासन की स्थिति में आएंगे। यही अभ्यास दूसरे पैर से करेंगे। दाएं पैर को बाएं हाथ से पकड़कर दाएं तलवे को बाएं जंघा मूल के पास लेकर आएं। अधिकतम जितना आप अंदर लेकर आ सकते हैं, परंतु ध्यान दें आपका घुटना ज़मीन से लगा रहे। लंबी गहरी श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर की ओर लेकर आएं। शरीर को, हाथों को अधिकतम ऊपर की ओर खींचने का प्रयास। श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर झुकेंगे और धीरे से दोनों हाथों से, दोनों उंगलियों से आपको अपने बाएं पैर के अंगूठे को पकड़ना है। अंतिम स्थिति में कोहनियाँ ज़मीन से लगी हुई, माथा घुटने पर स्पर्श करे, आपका शीर्ष आपके जानों को स्पर्श करे। जानुशीर्षासन की अंतिम स्थिति। सामान्य श्वास प्रश्वास रहेगा। धीरे से वापस आएंगे। हाथों को सामने की ओर फैलाते हुए लंबी गहरी श्वास भरते हुए ऊपर की ओर आएं। श्वास छोड़ते हुए हाथों को सामान्य स्थिति में और धीरे से अपने दाहिने पैर को सीधा करते हुए दंडासन में आए। यहीं से रिलैक्सेशन की स्थिति में दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, दोनों हाथ कमर के पीछे, शरीर बिल्कुल ढीला, आंखें सहजतापूर्वक बंद।
पूरी सजगता श्वास प्रश्वास पर। इसके साथ साथ जो आप अभ्यास कर रहे हैं उनके प्रभावों को भी महसूस करें। इस स्थिति में जानुशीर्षासन के प्रभाव को महसूस करें व इसके लाभों को जानें। जानुशीर्षासन का अभ्यास प्रजनन संस्थान व पाचन संस्थान पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। मेरुदंड को यह लचीला बनाता है। उदरगत अंगों, यकृत की मालिश कर उन्हें सबल बनाता है। मधुमेह के रोग के लिए यह बहुत ही लाभकारी अभ्यास है। इसके साथ साथ कुछ सावधानियां भी हमें ध्यान में रखनी है कि यह अभ्यास किन्हें नहीं करना चाहिए या फिर किन्हें सावधानी पूर्वक करना चाहिए। जिन्हें साइटिका, कमर दर्द, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस या हर्निया की समस्या है, उन्हें यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। यदि वे करना चाहते हैं तो किसी योग चिकित्सक के परामर्श के दौरान ही इनका अभ्यास करना चाहिए।